ओम श्री परमात्मने नमह यथार्थ गीता श्रीमत भगवत गीता उपसम्हार सामान्य रिते लोकू टीका समिक्षामा नवी वाद शोदे छे परन्तु सत्य तो सत्य छे ते ना तो नवू होई छे न जूनू नवी वादो तो अख़वारों मा छपाती रहे छे जे बनती घट्टी घटनाओ होई छे सत्य तो आ परिवर्तन शेल छे आना थी बिजू कोई कहे पणशू जो कहे तो पची तेने काई प्राप्त नथी करिऊ प्रत्यक महापुरुष चाली ने ते लक्षय सुधी पहुँची जशे तो एकज बाद कहशे ते समाजनी वच्चे फूट नहीं पाड़ी शके अगर एम कहे तो पची तेमने काई मेलवियू नथी एम साबित थाए शिक्रुष नहें पण आज सत्य कहुँँ जे सत्य पूर्वे मनीशियोये जोयू हतू मेलवियू हतू अने भविश्य मा थनारा महापुरुषों पण जो प्राप्त कर्शे तो आज बात कर्शे महापुरुष अने तेमनी कार्य प्रणाली महापुरुष दुनियामा सत्यने नामे प्रस्रेली अने सत्य जेवी लागती कूरितियोनु शमन करीने कल्यानना पथ पर पुरस्कुरूत करे छे आ मार्ग पन दुनियामा पहले थी हौई छे परन्तु एनी समान तर एना जेवा लागता अनेक मार्गों प्रचलीत थाई छे एमा थी वस्तूत सत्य शूंचे ते सत्य शोधुमू मुश्केल बनी जाई छे परन्तु महात्मा सत्य निष्ट होवा थी इमान सत्य ने पार्खी शके छे एने निष्चित करे छे अने सत्य तरफ अभीमूख्थवा माटे समाजने प्रीरीत करे छे रामे पन आज करिऊ, महवीरे करिऊ, बुद्धहे करिऊ, इश्यूए करिऊ, तेमच महमदे पन आमच करिऊ कवीर, गुरु नानक वगेरे पन आज करिऊ महापुरुष्वा दुनिया माथी चाल्या जाई छे त्यारे पाचनना लोको इमना बतावेला मार्ग उपर चाल्वाने बढ़ले, इमना जन्मस्थण, मृत्यूस्थण, तथा तेओ ज्यां गया होई, ते स्थणोंने पूझुवा लागे छे धिमे धिमे तेओ इमनी मूर्ती बनावी ने पूझुवा लागे छे प्रारम्मा तेओ तेमनी स्मूती च संभाळे छे, परतु समय जता भ्रम्मा पड़ी जाई छे, अने आ भ्रमज समय जता रुढीनू रूप लई ले छे योगेश्व शिक्रुष्णय पण ततकालिन समाज मा सत्यना नाम पर पोशाता रीती रिवाजोनू खंडन करिने समाज ने सुमार्गू पर स्थापेत करेऊ अध्याई बीजाना सोड मा शलोक मा एमने कहूं हे अर्जुन असत्वस्तुनू अस्तित्वज नथी अने सत्यनो त्रणे इकाल मा अभाव नथी भगवान होवाने कारणे आहू मारा तरफ ती नथी कहतो परंतु तत्व दर्शियोवे जे कहूं एज कही रहो छिवू तेर रुशियोवे पुर्वे गान करिव हतु अधारमा अध्यायमा त्याग अने सन्यास ना तत्वरी चर्चा करीने चारमा थी एक पसंद करी एने पोतानू समर्थन आपयो सन्यास श्रिकृष्ण ना समयमा अग्नीने न अडक नारा तथा चिंतन नो पन त्याग करीने पोताने योगी सन्यासी कहवडाव नाराओनो संप्रदाई पन चाली रहो हतो आ बातनों खंडन करता एमने स्पष्ट करिऊ के ग्ञान मार्ग तथा भक्ति मार्ग बनने माथी कोईपण मार्ग अनुसार कर्मनों त्याग करवानों विधान न थी कर्म तो कर्वूँच पड़े कर्म करता करता साधना एतली सुक्ष्म बनी जाए कि तमाम संकल पोलो अभाव थाई जाई छे एज पूर्ण सन्यास छे वच्चेना मार्ग मां सन्यास दामनी कोई वस्तुज न थी क्रियाओनों त्याग करवा थी के अगनीने नाडवा थी कोई सन्यासी के योगी बनी शक्तो न थी आवाद अध्याई 2, 3, 5, 6 अने खास करीने अधार मामा स्पष्टरीते जोई शकाई छे कर्म आविज भ्रांती कर्मना संबंध मां पर जोवा मले छे अध्याई विजाना ओगन चालिस मां श्लोक मां एमने जणावियो के हे अर्जुन अत्यार सुधिया बुद्धी तारे माटे सांख्यय योगना विशय मां कहवा मां आवी हवे तु दिशकाम कर्मना विशय मां सांबल निशकाम बनीने तु कर्मोंनु बंधन तोड़ी शकीश एनु थोड़ू पन आच्रण महान जन्म मरणना भैमाथी मुक्त करेशे आ निशकाम कर्ममा निश्च्रयात्म क्रिया एकच्छे, बुद्धी एकच्छे, दिशापण एकच्छे, परन्तु अविवेकियोने बुद्धी अनन्त शाखाओ वाली छे आथी ते कर्मना नाम पर अनेक क्रियाओनु विस्तार करी ले छे अर्जुन, तुन नियत कर्म कर, अर्थात क्रियाओ घणी छे, परन्तु कर्म न थी, कर्म निर्धारित दिशार छे कर्म एवी वस्तु छे, जे जन्म जन्मांतर ती चाली आवता शरीरोनी यात्रा नो अन्त लावे छे जो एक पण जन्म लेवो पड़े, तो यात्रा पूरी क्या थाई? यग्न, आ नियत कर्म शूं छे शिक्रुष्णे इस पश्ट करियो, कि अर्जुन, यग्ननी प्रक्रियाज कर्म छे आना सिवाई, दुनियामा जेकाई कर्वामा आवे छे, ते आ लोकनू बंधन छे, कर्म न थी, कर्म तो संसारना बंधन मा थी मुक्ती अपावे छे तो यग्न शूं छे, जिने क्रियान रित कर्वा थी, कर्म संपादी थैशके अध्याई चार्मा, शुक्रुष्णे तेर चौद रीते यग्ननू वर्णन कर्यू छे, जे बद्धा भेगा मणी ने, परमात्मानी प्राप्ती करावनार विधी विशेशनू चित्रण छे योग्नी क्रिया, श्वास, ध्यान, चिंतन, इंद्रिय संयम वगेरे थी सिद्ध थाईचे शुक्रुष्णे एपन स्पष्ट करियू, कि भवतिक द्रव्यों साथे आ यग्नने कोई संबंध न थी भवतिक द्रव्यती सिद्ध थतो यग्न अती अल्प शे, तमे करोडोंनों हवन भले करो संपूर्ण यग्न तो मन अने इंद्रियोंनी अंतव क्रियाथीज सिद्ध थाईचे यग्न पूर्ण थता जेनी स्रुष्टी करेशे, ए अम्रुत तत्वनी जानकारीनु नाम ग्नान छे आ ग्नाना अम्रुत नु पान करना योगी सनातन व्रम्म मा प्रवेश पामेशे जे मां प्रवेश मेलाववानो हतो, ते मेलवी लिदो, पची ते पुरुष्ण कर्म करे जहवाथी कोई प्रयोजन रहतू न थी आथी तमाम कर्म ते साक्षात कार सहीद ज्ञान मां शेश थाई जाई छे कर्म करवाना बंदन मां थी ते मुक्त बनी जाई छे आम निर्धारित कर्मने कार्य रूप आपवू ते कर्म छे, कर्मनों शुद्ध अर्थ छे आराधना गीता मां आ दियत कर्म अथवा तदर्थ कर्म अथवा यगनार्थ कर्म सिवाईनू बीजू कोई कर्म न थी आंगे स्व्रीकृष्ण वारमवार भारपूर्वक जणावी छे छठा अध्याय मां एमने आने कार्यम कर्म कहूं शौणमा अध्याय मां काम, करोद अने लोगनों त्याग कर्वा थी कर्मनों आरंभ थाई छे अने तेनाथी परम्श्रेय प्राप्त थाई छे एम जणावियू। सांसारी कर्मों मां मानस जेटलो व्यस्त रहे एटलाज प्रमाणमा एनी पासे काम, क्रोध अने लोब अधिक प्रमाणमा देखाई छे। आ नियत कर्मने एमने विदानोक्त कर्मनी संग्ने आपी। श्रीकृष्णनी आवाणी गीता छे। सत्तर अने अढ़ारमा ध्याई मापड शास्त्र विदी थी दिर्धारित कर्म, नियत कर्म, कर्तव ये कर्म अने पून्य कर्म तरफ संकेत करीने दर्ता पुर्वक जणाविशे के नियत कर्मज परम कल्यान कारी छे। योगेश्व श्रीकृष्णय आटला भार पुर्वक जे बाद करी ते नियत कर्म न करीने तमे श्रीकृष्णनी कहवूं न मानीने उल्टी सीधी कल्पना करो के संसार मा जे काई कराई छे ते कर्म छे। कश्चानों त्याग करवानी जरू न थी मात्र फळनी कामना न करो तो थई गयो निश्काम कर्म योग। कर्तव्य भावनाथी काम करो थई गयो कर्तव्य योग। जे काई करो ते नारायनने समर्पीत करो थई गयो समर्पण योग। आरित यग्णनु नाम आउताज आपणे मनमा भूत यग्ण, पित्रु यग्ण, पंच यग्ण, विश्णु निमित नो यग्ण वगेरे विचारी लेए छिए अन्ने एनी क्रिया मा स्वाहा स्वाहा बोली उभाथाई जईए छिए शिक्रुष्णे आ बदी स्पष्टता न करी होत तो आपणे इच्छा मुझब कईपण करिये परन्तु एमने मार्ग दर्शायवों छे तो जेटलू करूँ छे एकनू तो आपणे मानूँ जुए परन्तु आपणे मानता न थी आपणने वार्शामा अनेक रीत रिबाज पुझा पद्धती मल्या छे जे मगजमा जकडाई ने पड़या छे बहार निवस्तु होई तो आपणे ए वेची दईने पन छुटकारों मेलवी शक्ये परन्तु आप पुर्वग्रहोतो मगजमा गोठवाई ने आपनी साथो साथ चाले छे शिक्रुष्णना शब्दोंने आपने आपनी रित धाड़ी ने अर्थ काडिये छिए गीता तो अत्यंत बोध घम्य सरण संस्कुनूत मां छे तमे अन्वयार्थ लेशो तो पन शंकाव भी थशे नहीं आप उस्तक मां आज प्रयास करायों छे युद्ध यग्न अने कर्म एबे प्रश्णज यथार्थ समझी लेवामा आवे तो युद्ध, वर्ण व्यवस्था, वर्ण संकर, ज्ञान योग, कर्म योग, अत्वा संक्षेप मां संपून गीता समझ मां आवी जशे अर्जुन लड़वा माकतो न थी ते दनुष्य फैंकी ने रतना पाच्छलना भाग मां बेसी गयो परन्तु योगेश्वर्शी कृष्णे एक मात्र कर्मनी शिक्षा आपी अने कर्म उपर भार मुक्यो उपरांत अर्जुन ने पन एक कर्म उपर चालतो करी दिधो युद्ध थयू, एमा संध्याई न थी गीताना पंदर बीस शिलोक एवा छे के जे मां वारमवार केवा मां आव्यो छे हे अर्जुन तु युद्ध कर परन्तु एक पन शिलोक एवो न थी के जे मां बाहिय मार पीट्टू समर्थन करायो होई आ बाबत मां अध्याई बे, त्रोण, अग्यार, पंदर अने अधार जोवा केमके जे कर्मा उपर भार मुक्यो हतो ते नियत कर्मतो एकांत मां तमाम वृत्तियोंने संकेली ने ध्यान मां एकाग्र थवाती थाई छे कर्मनू आज स्वरूप होई, तो युद्ध के वो गीता मा कहवाये ली कल्यान नी बाद युद्ध करना रहो माटेज होई, तो तमें गीता थी केडो छुडा विलो तमारी सामे तो अर्जुनना जेवी युद्ध नी कोई परिस्तिती न थी वास्तों मा त्यारे पन ए परिस्तिती हती औने आजे पन ए परिस्तिती छेमनी तेमच छे चित तने अंदर वाली लेने, रदैमा ध्यान धरवाथी, काम, क्रोध, राग, द्वेश, वगेरे विकारों तमारा चित मा टक्षे नही आ विकारों सामे संगर्ष करवो, एमनों अंत आन्वों एज युद्ध छे विश्वों मा युद्ध थताज रहे छे, परन्तु एना थी कल्यार नहीं, विनाश थाई छे एने शान्ती कहो, के परिस्तिती कहो, बीजी कोई शान्ती दुनिया मा मलती न थी आत्मा शास्वत तत्वने प्राप्त करे, त्यारेच शान्ती मले छे आ शान्ती साधन गम्य न थी, एना माटे नियत कर्म कर्मू आवश्यक छे वर्ण आ कर्मनू चार वर्णों मा विभाजन कराया हुँँशे ध्यान चिंतन तो बधा करे छे प्रतु केटलाक श्वास प्रश्वास दी गती रोकवामा सक्षम बने छे केटलाक शर्वातमा बेक अल्लाक ध्यानमा बेसी दे डस मिनिट माटे पन पोताने पामिशक्ता न थी आविस थितिवाडों अल्पग्न साधक शुद्र शेणी नो छे ते पुद्वानी स्वाभावी क्षमता अनुसार परीचरियाथीच कर्मनो आरंभ करे छे क्रमश, वैश्य, क्षत्रिय औने ब्राम्मन न वर्गनी क्षमता एना स्वभावमा ढऴवा मांडे छे एनो उतकर्ष थतो जशे परन्तु ब्राम्मन श्रेणी पन दोश युक्त छे क्यमके हजूपन ते ब्राम्म अलग छे ब्राम्ममा प्रवेश मेळवता ते ब्राम्मन रेतो नथी वर्णनो अर्थ छे आक्रूती आ शरीर ए तमारी आक्रूती नथी जेवी तमारी व्रुत्ती एवी तमारी आक्रुती छे। श्रीकृष्ण कहे छे, अर्जुन पुरुष श्रध्धा मैं छे, आथी क्याक ने क्याक एनी श्रध्धा अवश्य होई छे, जेवी वृत्ती तेवो पुरुष वर्ण एतो कर्मनिक शम्तानों आंतरिक मापदंड छे. परन्तु लोकोए ते नियत कर्म छोड़ी ने बहार ना समाज मां जन्मना आधार पर जातियोंने वर्ण नाम आपी इमनों व्यवसाई नक्की करी आपयों. आतो एक सामाजिक व्यवस्था मात्र हती, ते कर्मना यथार्थ रूपने तोड़े छे, मरोडे छे, जेती एनी खोखली सामाजिक मरियादा अने जिवीकाने ठेस ना पहुँचे. कालान तर्मा वर्णनु निर्धारन मात्र जन्मत ही थवाला लाग्यों, पर तुँ आउँ कशु छेज नहीं, श्रकृष्णय कहूं के चार वर्णोंनी स्रुष्टी में बनावी छे, शुब भारतनी बहार स्रुष्टी नथी, अन्यत्र तो आ जातियोंनु अस्तित्वा पन न थी, भारत माज लाख्षो जातियों अन्य पेटा जातियों छे, शिकृष्णय श्यू मनुष्वनी वैच्णी करिया थी, गुणोंना आधारे कर्म वैच्वामा आव्यू, कर्मनु विभाजन्त हैू, कर्म समझाशे तो वर्ण पन समझाशे, अन्य वर्ण सम्झाश तो वर्ण संकर नू यथार्थ स्वरूप पन समझाई जशे। वर्ण संकर आ कर्म मार्थी चलीत्थ नारज वर्ण संकर छे। आत्मानों शुद्ध वर्ण परमात्मा छे। इमां प्रवेश अपावनार कर्म थी दूर जईने प्रकृती मां मिश्रित्थ थमू तेनू नाम वर्ण संकरता। श्रिकृष्ण एस पश्ट कर्यों के आ कर्म करया थी ए स्वरूप ने कोई मिलवतु नथी। अने प्राप्ती बाळा महापुरुष्णे कर्म करवा थी कोई लाब नथी। कर्म छोडवा थी कोई हानी नथी। आम छता लोग संग्र माटे ए महापुरुष कर्म करेशे। आ महापुरुष्वनी माफक मारे पन प्राप्त थवा पात्र कोई वस्तू अप्राप्त न थी। आम छता पाचल वाळाओनी इच्छाने करणे हुँ कर्म करूछू। कर्म न करूँ तो बधा वर्ण संकर थई जाए। स्त्रियो दूशित थता वर्ण संकर पैदा थवानू स प्रत अहिंश्विकृष्ण कहे चे के स्वरूप मा स्थित महापुरुष्ण कर्म न करे तो लोको वर्ण संकर थई जाए। ए महापुरुष्णी नकलकरीने आराधना बंद करी देवा थी प्रकृतिमा भटकवू पड़े चे। आथी आ कर्म करीने ज प्रम नैश्कर्मिय स्थिती पुताना शुद्ध वर्ण परमात्माने प्राप्त करी शकाये चे। गिनान योग तथा कर्म योग। कर्म एकत छे, नियत कर्म, आराधना, परंथु एक कर्वा माटे बे द्रश्टी कौन छे। पुतानी शक्ती समझीने, हानी लाबनो नेर्णईलेईने कर्म कर्वू ते ग्णान योग छे। आ मार्गनो सादक जाने छे, के आजे आ स्थिती छे, परंथु आगल जता हुँ आ भुमिकामा प्रवेश करी शकीश, अने त्यारे हुँ मारू स्वरूप प्राप्त करी शक आ भावना मन मा राखी ने ते कर्म मा प्रवुरुत थाए छे, पोतानी स्थिती नोई जानकारी साथे ते आगल वधे छे, आथी ते एक ग्णान मार्गी कहवाई छे, समर्पणनी भावना साथे एज कर्म कर्वू, हानी लाबनो नेर्णे इष्ट पर छोड़ूँ ओ, ए निश्काम कर्म योग छे, भक्ती मार्ग छे, बन्ने ना प्रेणा दाता सद्गुरु छे, एक ज महापुरुष पासे थी जनान मेडवी ने, एक स्वावलंबी बनी कर्म मा प्रवुरुत थाई छे, जरे बीजो एमनी पासे थी सिक्षन लईने, एमना उपरज निर्भर र परमसत्य निश्काम कर्म योग द्वारा पन मणे छे, जे बन्ने ने एक तरीके जुए छे, एज साचु जुए छे, बन्ने ने क्रिया बतावनार तत्व दर्श्री एक छे, क्रिया पन एक चे अनि ते आराधना, कामनाओनों त्याक बन्ने करे छे, अनि परिणाम पन एक केवण कर्म करवाना द्रश्ची कौन 2 शे। एक परमात्मा नियत कर्म, मन अने इंद्रियों नी एक निर्धारित अंतक्रिया शे। ज़रे कर्मनू आ एकत स्वरूप शे। त्यरे बहार मंदिर, मस्जीत, चर्च बनावी ने देवी देवताओनी मूर्ती के प्रतिक नी पुजा करवी क्या सुधी सुसंगत छे। भारत मां हिंदू के हडावनार समाज, वस्तूथ ते सनातन धर्मी छे। इना पुर्वजोय परमसत्यनी शोद करीने देश विधेश मां इनो प्रचार करे। ए मारगे चालदारा विश्व मां गमेते हौई पंते सनातन धर्मी छे। आटलो गवरव शाली हिंदू समाज छे। भारतमा हिंदू केवडावनार समाज, कामनाओ थी विवश्थ थाईने विविध भ्रांतीमा पड़ी गव। शिकृष्ण कहेछे, हे अर्जुन, देवताओना स्थान पर देवता नामनी कोई शक्ती नथी। जया मनुष्यनी श्रद्धा नमेचे, त्यारे एनी आडमा हूज उभोरईने फड़ आपूछू। एनी श्रद्धाने पोशूचू। केम के हूँ, सर्वत्र शू। पनतु एमनी पूजा अविधी पुर्वक्त छे। तेमनू फड नाश्वन्त छे। कामनाओ ये जिमनू ग्णान हरीलिदू छे। ते मूढ बुद्धी वाळा मानसोज बीजा देवताओने पूजे छे। साथविक लोको देवताओने पूजे छे। राजसी लोको यक्षराक्षसोंने पूजे छे। तथा तामसी लोको भूत प्रेतोंने पूजेशे, घोर तप करेशे, परन्तु हे अर्जुन ते शरीर मा रहेल भूत समुदाए अने अंतकरण मा रहेल मने परमात मने क्रुष करेशे, ए पूजता न थी, आथी ए लोकोंने तु आसुरी वित्ति वाला समझ, आना थी वदारे क्रुष्ट कहे, हे अर्जुन इश्वर तमाम प्राणियोंना रदैमा वसे छे, केवल एनू शरनलो पूजानु स्थान रदैमा छे, बहार नहीं, छताय लोको पत्थर, पाणी, मंदीर, बस्जी, देवी, देवताओनों पीछो करे छे, एनी साथे श्टिक्रुष्टनी ए केना अनु आईयों बनावी लिदी, अने पूजा करवालाएगा दीवों करीने, जरे बुद्धे तो कयूं हातू, आनंद तथागतनी शरीर पूजामा समय नश्चना करीश, मंदीर, मस्जीद, जर्च, तीर्थ, मूर्तियों तथास मारकों ती पुर्वे थाईगेला, महा पुत्रे सीता, आगला जनम मा एक ब्राम्मन कन्या हाती, पुता ना पितानी प्रेणा थी, परभ्रम्मनी प्राप्ति माटे अने तपस्या करी, पर तु सफ़ल न थाई शकी, बीजाय जनम मा रामने प्राप्त करया, अने चिनमय, अविनाशी, आदि शक्तिना रूप मा प आगी गई, अर्चनों वेठी अने सफ़ल थे, तेनी स्मूर्थी जाड़ावा मंदीरों थाया, स्मारक्त हया, ये थी समाज इमना उपदेश माथी बढ़ प्राप्त करे शके, मीरा, सीता, अथ्वा ते पक्ष्णा सोधनार, प्रत्येक महापुरूष आपनों आदर्ष छ आपने इमना पगले पगले चाल्गूँ जोईये, परतु आपने इमना चरणों मा फूल चड़ावी ने, चंदन चोखा चड़ावी ने बेसी रहीशूं, और एटला माज आपना कर्तव योनी इतिश्ट्री बानीशूं, तो एना थी मोटी भूल बीजी कई हाशे? सामान्य रीते, जे जेनो आदर्श होई, इनी मुर्ती, चित्र, पादुका, इमनु स्थान, अथवा एमने संबंदित काईग पन जोवा सांबलवाथी मनमा श्रधा उम्टी आवे छे, आ योग्य पन छे, हो पन मारा गुरुदेवना चित्र पर थूकी ना शकू, एमना च सित्र ने कच्रा पेटी मा फैकी शकू नहीं, केमके ते मारो आदर्श छे, एमनी प्रिर्णा तथा उपदेश प्रमाणे मारे चालवानू छे, एमनु जे स्वरूप छे, क्रमश त्या सुधी चाली ने एमनी प्राप्ती करवी एज उद्देश छे, आज साची पूजा छ साधर माने लिवा थी, लक्ष थी दूर भटकी जवाशे, पुतानी आदर्श व्यक्तियों न उपदेश रदैमा उतारी ने एमार्गे चालवानी प्रेड़ना प्राप्त करवा माटेज स्मारकों नो उप्योग छे, पची बले तेने तमे आश्रम, मंदीर, मस्जीद, चर एने शू करिऊ, शू मेर्वियू, केवी रिते एने तपस्या करी, केवी रिते प्राप्ती करी, मात्र आटलू शिखवा माटे अमे त्या पौँचिये चिये, अने पौँचमू पण जोईए, पर तु आस्थानों पर महा पुरुष्ण पदचिन्न नहीं दर्शावाए, अमल मा मुकीने शिखवा मा नहीं आवे, कल्यान नी व्यवस्वा नहीं मले, तो ते स्थान खोटू थर्शे, त्या तमने मात्र रुधी मलशे, त्या जवा मा तमने नुकसान थशे, व्यक्तिगत स्वरूपे घैर घैर, गलीक, गलीक जैने उपदेश पौचाडवाने स्थान प्राप्त करे लिदू, त्या भ्रहम नो उचेर थवा माण्डेओ, गरंथ निर्देश्ट क्रियाने समझी शकाए, ते माटे पुस्तक वांचच जरूरी छे, योगेश्व शिक्रुष्णे एने नियत कर्म कहों छे, एने समझाए जाए, तो तरतच ते करवानू शरू कर्मूं जुए, विस्बरन थाई जाए, तो फरिती याद करी लेवू, मात्र पुस्तक ने हाद जोडी दे, चोखा चंदन चड़ावी, राखी मुखवानू न थी, पुस्तक तो मार्ग निर्देशक चिन्न शे, ते पूर्ती परियंत साथ हापे शे, एना मार्ग दर्शन प्रमाने, तमें तमारा गंतव्य तरफ आगणवधी शक्षो, तमें इश्च ने रदैती पकड़ी लेशो, तो इश्ट आपनू पुस्तक बनी जशे, आथिस ब्रुत्ती साचवी हानी कारक नाथी, परन्तु आस ब्रुत्ती चुन्योंनी पुजाथीज, संतोश अनुभोवो एह हानी कारक छे, धर्म अध्याई बीजाना, सोलमा थी ओगंत्रीसमा श्लोक सुधीमा, योगेश्वशिक्रिष्णना मत प्रमाने, असत वस्तुनू अस्तीतुव नथी, अने सत्नो कदापी अभाव नथी परमात्मा सत्य, शास्वत, अजर, अमर, आव परिवर्तंशिल अने सनातन छे, परंतु ते परमात्मा अचिंत्य अने अगोचर छे, चित्तना तरंगोथी पर्चे, हवे चित्तनो निग्रह केम थाए चित्तनो निरोध करीने परमात्माने पामवाना विधिविशेशनू नाम कर्म छे, अकर्मने कार्य रूप आपवू एज धर्म छे, जबाब दारी छे गीताना अध्याई बिजाना 40 मा श्लोक मा भगवाने करूं के हे अर्जुन कर्मयोग मा आरामनो नाश्ट थी कर्म रूपी धर्मनी थूडिक साधना पन जन्म मरणना भैथी बुक्त करे छे, अर्थात आ कर्मने कार्य रूप आपवू एज धर्म छे आ नियत कर्म साधन पथना साधक ने क्षमता अनुसार चार भागमा वहचवामा आबया छे कर्मने समझीने मनुष्य जरे कर्मनो आरंब करे त्यारे ते प्रारंबिक अवस्थामा शुद्र छे धिमे धिमे तेनी विधी समझवा मांडे त्यारे ते वैश्य छे प्रकृतिना संगर्ष्णों सामनों करवानी क्षम्ता अने शवरी आवता एज व्यक्ती क्षत्रिय बनेशे ब्रह्ममा तद्रुप्थवानिक शम्ता एग्णान वास्तविक जानकारी विग्णान इश्वर्वानी मलवी ए अस्तीत्वपन निर्भर रहवानिक शम्ता आवी योग्यता आउताज ए व्यक्ती ब्राम्मन बने शे आथी योगेश्वर्शिक्रुष्णे गीताना अध्याय अधार्माना श्लोक 46 अने 47 मा कहूँछे कि स्वभावमा प्राप्त ख्षम्ता अनुसार कर्ममा जोडावू स्वधर्म शे हलको होँआ च्छता स्वभावती उपलब्द स्वधर्म श्रियस कर्छे अने क्षम्ता प्राप्त कर्या विना बिजाना उन्नत कर्मनु परिपालन कर्वू हानी कारत्छे पोताना धर्ममा मर्वू स्रेश्ट छे केंके वस्तर बदलवा थी वस्तर बदलनार बदलातो न थी इमनी साधना नो करम त्याथी फरीथी शरू थाई जाई छे जाथी ते छूट्यों होई आम क्रमबद्ध क्षमता प्राप्त करी ने ते परमसिद्धी अभिनाशी पदने प्राप्त करी ले छे आवात उपर फरीथी भार मुकी ने कहूं कि स्वभावती प्राप्त क्षमता अनुसार मनुष्य परमात्मा थी तमाम प्राणियोंनी उत्पती थाई अने जे सर्वत्र व्याप्त छे तेनी योग्य रिते पूजाकरी ने ते परमसिर्धी मेडवे छे अर्थात निश्चित विदी थी एक परमात्मानु चिंतन कर्मू एज धर्म छे धर्ममा कोने प्रवेश मड़े छे ए मेडववानो अधिकार कोने छे आंगे योगेश्वरे कहिऊं हे अर्जुन अत्यंत दुराचारी पड़ मने अनन्य भाव थी भजे अनन्य एटले अन्य नही परत्तु मारा सिवाय विजा कोईने पन न भजता केवण मने भजे ते धर्म साथे जोडाए छे आति श्रीकृष्ण अनुसार परमात्मा मा अनन्य निष्ठाती लागणार व्यक्तिज धर्मात्मा छे परमात्मानी प्राप्ती माटे नियत कर्मनु आश्रण करे ते धर्मात्मा छे धर्मात्मा ते छे जिस्वभावती नियत क्षमता अनुसार परमात्मानी शोद मां सउलगन छे अंत्मा कहे छे कि सर्व धर्मान परीत ज्य मामेकम शरणम रज हे अर्जुन बधा धर्मों ने छोड़ी दे एक मारा शरणमा आओ आथी एक परमात्मा प्रती समर्पित व्यक्तिज धार्मिक छे एक परमात्मा मां श्रद्धा स्थीर करवी एज धर्म छे एक ज़ परमात्मानी प्राप्तीनी निश्चित क्रिया करवी धर्म छे आ स्थितिये पहुँचेला महापुरुष आत्म संतुष्ट महापुरुष्णों सिध्धान्तज स्रुष्टी मां एक मात्र धर्म छे। आ कर्म योग मां निश्चयात्म क्रिया एक छे। इंद्रियों नी चेश्टा अनिमन्ना व्यापार्ने से यमित करिने आत्मा मां परत्पर ब्रह्म मां प्रवाहित करवा। धर्मांतर सनातन धर्मना प्राचीन देश भारत मां कूर रिवाजो एटला फूल्या फाल्या के मुसल्मानों ना आक्रमन वक्ते धर्म आक्रमकों ना हाथे चोखानों एक कोडियों खावा थी बे गुटडा पाणी पीवा थी नश्च थवा लागयो। धर्म प्रष्ट जाहिर करायेला हजारो हिंदुवे आत्म हत्या करिली दी। धर्म माटे तेवो मरवानू जानता हता परन्तु धर्मने तेवो समझे तोने। धर्म तो थई गयो स्पर्षा स्पर्ष छूता छूत। लजामनी नो छोड हाथ अडवाती मुड़ जाए जाए छे परन्तु हाथ लई लेता तरत खिलवा लागये छे। परन्तु आ सनातन धर्म तो एटली हदे करमाई गयो के पची क्यारे विक्स्योज नहीं। जे सनातन आत्माने भवतिक वस्तू स्पर्षी पन न शके ते अड़कवा थी खावा थी नश्ट थाए। तबे तल्वार थी मरो पन धर्म स्पर्ष्टी नश्ट थाई गयो। शुक खरेखर धर्म नश्ट थयो हातो कदापी नहीं। धर्मना नामे जे कूर इवाज विक् जे तो हिंदु वे पोतानों मो खोलेलू राखों जो ये। तो ते हिंदु दीनदार धर्मवाडों मुसल्मान बरी जशे। केमकि इनी पासे कोई धर्म न थी। ये खोटु शुक खेऊ। मौमा थुकवा थी तो एकज मुसल्मान पर कुवा मा थुकवा थी तो हजारों खरे खर ते आतरई हतों, क्ये ते काड़नों हिंदु समाज अथुआ एक प्रकारनी रहनी करनी बदली बीजा प्रकारनी रहनी करनी अपनावा थी, एक ऐ धर्म न थी आप प्रमाने योजना बद्ध शडियंत्रणों शिकार बनावी जेमने इमने बदल्या शूतेओ धर्मात्मा हता ते तो वड़ी घणी मोटी कूरितियोना शिकार हता हिंदू एमा जैने फसाई गया अव विक्सित अने गैर मगे दुरवाई गयेला कबिलाओ परिवारोंने सभ्य बनावा महमदे लगन, तलाक, वसियत, लेनी देनी, व्याज, शाक, कसम, प्रायशित, रोजी रोटी, खान पान, रहनी करनी वगेरे विशे एक सामाजिक व्यवस्त आपी तेमज मुर्ती पुजा, शिर्क, व्यविचार, चोरी, शराब, जुगार, मा, दादी, इत्यादी साथेना विवाव उपर प्रतिबंध मुक्यों, सजाती तथा रजस्वला साथे मैथुन्नों निशेत करीने, रोजाना दिवसोवापन एना माटे छूट आपी जन्नत मा बहु समवयस्क, अस्प्रुष्ट सुंद्रियों औने बाल किशोरोंनू प्रलोभन आबेओ, आ कोई धर्मना हतो, एक प्रकार्नी सामाजिक व्यवस्था हती, आउ कहीं कहींने इमने वास्नामा डुबेला समाजने, त्यांती फेरवी पूतानी तरफ वालेओ, स् स्त्रियोंनी आकांक्षाव विश्य कोईनू ध्यान गयूज नहीं, महमत साहबे, जेने धर्मगण्यों ए तरफ तो कोईनू ध्यान अज गयू नथी, एमने कहीं हतों के, जे मनुष्यनों एक श्वास पन खुदाना नाम वगर नो जाए, तेने खुदा कायामत वक्ते एव पन श्वास खुदाना स्मनन वीना न जतो होई, करोडों मा कदाच एक मले, बाकी तो बदाना श्वास खाली जाए छे, एमनी सजा पापियों माटेनी सजा जेवी छे, मतलब के एनी सजा नरकत छे, महमते एवी व्यवस्ता आपी के जे कोईने सतावतो नथी, पश्योंने दुख पॉचाड़तो न थी, ते आकाश माथी खुदानों अवाद सामले छे, आ सर्वस्तानों माटे हतु, परन्तु अनुयाईयों ए, एमाथी एवो रस्तो काड़ियों, के मक्का माँ एक मस्जिद छे, जे माथी लिलू घास तोडवू न जोईये, ए मस्जिद मा कोई पशुने मारवू नहीं, त्या कोई ने दुख ना पॉचाडवू, और आ बदुख करीने पची यथा स्थाने आवी ने उभा रही गया, शो भगवाननों अवाद साम्भरता पहला महमदे कोई मस्जिद बनावडावी हती खरी, क्या रे कोई मस्जिद मा कोई आयात उतरी आ मस्जिद तो एमनु स्थान हतू, जहा तेमनी याद सुरक्षित छे, महमदनो उद्देश तबरेच समझियो हतो, मन्सूरे जाने हो हतो, इकबाले पन जाने हो हतो, परन्तु तेवो मजहा भी लोकोना शिकार बन्या, एमने यातनाओ आपी सॉक्रिटिस ले जैर पिवडावियो, केमके ते लोकोने नास्तिक बनावी रहो हतो, आओज आक्षेप इश्यू ख्रिस्त उपर मुकोआमा आवेओ, एमने शूरी ये चड़ावया, केमके ते विश्राम सबातना दिवसे पन काम करता हता, अंधोने द्रष्टी आपता हता आवू भारत मा पन शे, आज पन कोई प्रत्यक्ष दर्षी महात्मा सत्यनी तरफ निर्देश करे शे, तो आ मंदिर, मस्जिद, मठ, संप्रदाय, अने तीर्थो जेनाद्वारा जेमनी आजी विकाओ चाले शे, ते हाय हाय करवा लागे शे, अधर्म अधर्मनी भूमों मा पारे शे, केटलाक तो एना थी लाखो करोडों कमाई शे, तो केटलाक नी दाल रोटी निकले शे, साची वातना प्रचार थी, एमनी जीवी का खत्रामा आवी पड़े शे, ते सत्यने पांगरवा देता रथी, दैशके पन नहीं, आ सिवाय एमना विरोध माटे बिजू को पुद्कार मा आस पुद्कार मा आस पुद्की केम राखवामा आवी हती, एनू इमने भान पन न थी, ग्रुवस्थो नो अधिकार लोको घणिवार पूछे छे के कर्मनू आज स्वरूप होई, एमा एकांतनू सेवन, इंद्रीय संयम, निरंतर चिंतन, अने ध्यान धर्वानू होई, तो भगवत गीता ग्रुवस्थो माटे निरूप योगी छे, आम होई, तो गीता मात्र साधू माटे छे, प्रंतु खरेखरतों गीता जे मार्गनों पथिक छे, अथ्वा पथिक बनवा मागे छे, तेना माटे छे, गीता मानों मात्र माटे एक सर्खी उप्योगी छे, सद्गुरुहस्तो माटे इनू विशेश उप्योग छे, केमके त्या थी कर्मनों आरम भथाई छे शिक्रुष्णे कहुँ हतु, के हे अर्जुन आ निश्काम कर्मयोग मा आरम भथाई पन नाश्था तु न थी, इनू थोड़ूक पन आचरण, जन्म मरणना महान भई माथी छुटकारों आपे छे तमेज कहो, थोड़ी साधना कौन कर्शे? ग्रुवस्थ के सन्यासी? ग्रुवस्थ अज एना माटे थोड़ो समय आपशे आएना माटे छे, अध्याई चोथाना छत्रीसमा श्लोक मा कहूं के हे अर्जुन, तु तमाम पापियों करता पन अधिक पाप करनारों होईश, तो पन ग्ण्यान रुपी नवका थी, नी संदे पार थाई जैश अधिक पापी कौन छे, जे निरंतर लागेल छे, अथवा जे लागवा चाये छे ते, सद्ग्रुवस्थ आश्रम थीज कर्मनों आरंब थाई छे अध्याई छट्ठाना, साड़त्रिस्ति फिस्तालिस्मा शलोक मा अर्जुने पूछू, के भगवान, शिथिल प्रयत्नवाडों, शद्धावान पुरुष, परमगती प्राप्त ना करीने, कई दुर्गती ने पामेशे शिक्रुष्णे कहूं, अर्जुन, योग थी चलाएमान, शिथिल प्रयत्नवाडा पुरुष्णों तो क्यारे विनाश्थ थातो रथी ते योग ब्रष्ट, शूची नाम श्रिमंता गेहे, शुद्ध वर्तनवाडा श्रिमान ने त्या जन्म लईने, योगी कुणमा प्रवेश मेलवे छे साधन तरफ आकर्शित थाई छे, अने अनेक जन्मों बाद त्या पहुँचे छे जेनू नाम परमगती अर्थात परमधाम छे, आ शितिल प्रवेश न कौन करे छे योग ब्रष्ट थाईने ते क्या जन्म ले छे, ते ग्रुवस्त तो बने छे, त्या थी ते साधनों मुख बने छे अध्याई नौमाना त्रीस्तमा स्लोक मा एमने कहुँँ, कि अत्यान्त दुराचारी पन मने अनन्य भावती भजे, तो ते पन साधुच छे केम के ते निश्च्वय पुर्वक साचा रस्ते चड़ी गवो छे अत्यान्त दुराचारी कौन होई, जे भजनमा प्रयूक्त थयो छे ते, के जेने कर्मनों अजू आराम कर्योज नथी ते अध्याई नौमाना 32 मा श्लोक मा कहूँ, के स्त्री, वैश्य, शुद्र, तथा पाप योनी वाड़ा पन मारा आश्वित थैने साधना द्वारा परम गती पामे शे ते हिंदू होई, इसाई होई, मुसल्मान होई, शिक्रुष्ण एवू कई न थी कहता एतो कहे शे के अत्यांत दुराचारी, खातकी होई, तो पन मारा शर्ण मा आवी ने परम गती प्राप्त करे शे आम गीता मानों मात्र माटे शे, सद्ग्रुहस्त आश्रम थेज, कर्मनों आरंब करे शे क्रमश ते सद्ग्रुहस्त योगी बने शे, पूर्ण त्यागी बनी जाई शे, अने तत्वन उदर्शन करीने परम्मा प्रवेश मेलवे शे जेने विशेशिक्रुष्ण एक कहूं के गिनानी मारुज स्वरूप शे भवतिक सम्रुद्धी गीता परम कल्यान करे शे, साथो साथ मनुष्यों माटे आवश्यक भवतिक वस्तु ओनूपन विधान करे शे अध्याई नौमाना 20, 21 और 22 मा श्लोक मा योगेश्वर शिकुष्ट कहे शे के घणा लोको निर्धारित विधी थी बने पूजी ने बदलामा स्वर्गनी कामना करे शे एमने विशार स्वर्ग लोक मणे शे जे हूं जाकू छू, जे माक्षू ते हूं आपिश पर तु उपभोग पची ते समाप्त थाई जशे कान के स्वर्ग नो भोग पण नश्वर शे एमने फरीथी जन्मल लेवो पडशे हाँ, मारी साथे संकडायल होवा थी ती नाश नहीं पामे केमके हूं कल्यान स्वरूप छू हूं एने भोग आपो छू अने धीमे धीमे निब्रुत करावी ने फरीथी तेमने कल्यान मा प्रव्रुत करीदाऊं छू क्षेत्र टिकाकारों कहेशे एक कुरुक्षेत्र बहार छे औने बीजू मन नी अंदर छे गीतानों एक अर्थ बहारी छे औने बीजू अंदर नों छे पड़ एवू कशूज न थी वक्ता एक वाद कहेशे परंकुष्रोता पोतानी बुद्धी ने अनुरूपज तेने पकड़ी शकेशे इतला माटे अनेक अर्थ प्रतित थाईशे साधना पथुपर क्रमाश्व चाली ने जे पुरुष शिकृष्णना स्तरे पहुँची जशे तो जे द्रश्य शिकृष्णनी सामे हातु ते एनी सामे पड़ाऊशे एवो महापुरुष इमना मनोभाव गीताना संकेतोंने समझी शकेशे अने समझावी पन शकेशे गीतानों एक पन्शलोक बहारनू वर्णन करतो नथी खावू, पहरवू, रहवू, एतो तमें जानों छो रहनी करणी, मान्यता, लोकरीती, नीतीमा देश, काड़ने परिस्तिती मुझब अनुकूल परिवर्तन, प्रकृतिनी देन छे आम श्रीकृष्ण तमने कई व्यवस्ता आपे क्या कन्याओनी संख्या बदू छे, त्या बहु विवात हाई छे जा एनी संख्या ओची होई, त्या घणा भाई बच्चे एक पतनी रहे छे अमक श्रीकृष्ण शीव यरस्ता करे बीजा विश्व युद्ध पची, जापानमा जन संख्यानी कमी एक समस्या बनी गई हती त्रीस बाड़कोंने जन्मा आपनार माताने मधरलेंड, देशनी मातानों खिताब आपीने संद्मानीत करवा मावी वेद काल मा भारत मा दस संतान उत्पन करवानों नियम हतो हवे एक के बे बाड़क बस ना सुत्त्रों प्रसारिक थे रहा छे आम थाए तो समस्या रों उकेल आवे छे श्रीकृष्ण आमा शू करे श्रेय काम, करोध, लोब, मोह माटे कोई शाला खोलवामा आवी न थी आम छता आ विकारोमा युवको, मोटा तथा शाना वधू प्रमीन निकले छे आवाशी कृष्ण शू शिक्षा आपे आ वधुतो प्रक्रुतीने अधीन छे क्यारेक वेद शिखवामा आवता दनुर्वेद गदा युद्ध शिखवामा आवतू आजे एकोने शिखवाई शे आजे तो पिस्तोल चलावामा आवे शे स्वचालित यंत्रोनों यूग शे क्यारेक रथ संचालन शिखवामा पड़तू तू गोडाने साफ सुथरा राखवा पड़ता आजे मोटरों तेल थी साफ कराई छे हेमा शिक्रुष्ण शू बतावे शू एम कहे के गोडाने ना भूली जाओ बहार तमारे शू व्यवस्ता करे पहला स्वाहा बोलवा थी वर्षा थती हवे साधनों थी वर्षा कराई छे पहला पाक नों आधार वर्षाद उपर हतो आजे इच्छा मुझा पाक लई शकाये छे योगेश्वशी कृष्ण कहे छे के प्रकृतिती उत्पन्य गुणों द्वारा परवश्ट थाईने मनुष्य परिस्तिती अनुसार घडाये छे गुण जातेज इने ढालवामा सक्षम बने छे ते भवतिक शास्त्र, समाच शास्त्र, सिक्षन शास्त्र, अर्थ शास्त्र, तरक शास्त्र वगेरे घरतो रहे छे एकज वस्त्व एवी छे, जे मनुष्य नथी जानतो, नथी ओडखी शकतो आ वस्तु छेतो एनी पासे, परतु एनू एने विस्मरन थेऊँ छे गीता सामड़ीने अरजुनी स्मूती तो पाची आवी गई आस्म्नूती परमात मानी छे आस्म्नूती रदैमा होवा छता एना थी घणी दूर छे मनुष्य अने मेडववा मागे छे, परन्तु एने रस्तो मरतो नथी मनुष्य ते कल्यान पंत्त थी अग्णान छे मोहनू आवरण एटलू घनेश्ट होई छे कितने विचार करवानों समय ज मरतो नथी जरे अईंतो आ महा पुरुषे तमारा माटे समय काढ़े हो छे कर्मनी स्पष्टता करी छे अने ते करवा माटे गीता मा निर्देश करया छे गीता भौतिक वस्तुओ पन आपे छे परन्तु श्रेईनी सर्खामनी मा प्रेई नगणिय छे श्रीकृष्टन कहवा प्रमाणे कल्यान मार्गनी जानकारी एनू साधन छे अने एनी प्राप्ती सद्गुरु थकी थाए छे आम तेम तिर्थ स्थानों मा भटकवा थी नहीं परन्तु संत द्वाराज एनी प्राप्ती थाए छे अध्याई त्रीजाना 34 मा श्लोक मा श्रीकृष्टन कहवा अर्जुन तू कोई तत्वदर्शी महापुरुष पासे जा तेमने योग्यरी ते दंड प्रणाम कर निश्कपड भावती एमनी सेवा कर अने तेमने प्रसंद्न करी ने ज्ञान प्राप्त कर प्राप्तिनो एक मात्र उपाय छे कोई महापुरुष नू सानीध य अने इनी सेवा अध्याई अधार्माना अधार्मास लोक में अमने दर्शावियू कि तत्वदर्शी महापुरुष ग्णान अर्था जानवानी विदी अने ग्णेई परमात्मा त्रणेई कर्मना प्रिरक्त छे। आम श्री कृष्णा मतानु सार महापुरुषज कर्मनु माध्यम छे, पुस्तक नहीं, पुस्तक तो एक नुस्खो छे, नुस्खाना रटन थी कोई निरोगी न थाए, एनो अमल करो, तोज निरोगी थवाए. नरक अध्याई सोडमाना सोडमा श्लोकमा आसुवी संपतिनु वर्णन करता योगेश्वर एक जणायविऊ, के अनेकरिते ब्रमित चित्त वाळो, मोहमा फसायेलो, आसुरी स्वभावनो मनुष्य, आ पवित्र नरकमा जायी छे, प्रश्ठत हवो स्वाभावी छे, के नरक अने कोने कहे छे, आ क्रम मा स्पष्चता करी छे, के मारो द्वेश करना नराधमोंने, हुँ वारम वार आसुरी योनी मा नाकूँ छे। पिंडदान प्रथम अध्याय मां विशाद ग्रस्त अर्जुन ने आशंका थाई के मनुष्य समुहार थी पित्रू ओ पिंडदान के अरपण थी वन्चित रही जशे। उतारी ने नवा धारन करेशे बराबर एज रिते आ आत्मा जिर्ण शरीर छोडी ने ततकाल शरीर गुपी नवीन वस्त्र ग्रहन करेशे। अथी योगेश्वरे एने अग्ञान कहुँँछे। अध्याई पंदर्माना सात्मा श्लोक मा आज बाबत उपर भार मुकता जणाविय। के आत्मा मारो सनातन अउश्च छे, मारूज स्वरूप छे। मन सहित पाँच इंदरियों कार्य कलाब जन्य संसकार लईने बीजू शरीर धारन करीले छे। अने मन सहित इंदरियों मार्फत आगला शरीरों मा भोगों भोगवे छे। आत्मा ये शरीर धारन करी। त्या पन भोग सामगरी उपलब्द छे। पशी पिंडदान देवानी शून जरूर। अहीं एक शरीर छोड़िय। त्या बीजू शरीर धारन करी। ते सीधों बीजा शरीर मा जाई छे। वच्चे कोई आराम की विराम नथी। आम नहोई तो हजारों पेटियों ना पित्रों नू अनादी कार्थी पड़या रहूं। तथा एनी जिवी का वंशोजों ना हाथे निर्धारित करभी। तथा पांजराना पक्षीनी जेम इमनू रुदन पतन आ बधू केवन अग्णान छे। आथी जिश्वी कृष्ण इने अग्णान कहूं छे। पाप अने पुण्य आ अंगे समाज मा अनेक भ्रांती प्रवर्ते छे। योगेश्वी कृष्ण ना कहवा मुझब रजोगुण थी उत्पन्य थता आ काम अनेकरोद भोगों थी कदी न धराता महा पापी छे। अर्थात कामज एक मात्र पापी छे। पापनू उद्गम स्थान काम छे। कामना छे। आ कामना क्या रहे छे। श्रीकृष्ण ना कहुँ के इंद्रियो, मन, अने बुद्धी इमनू निवास्थान छे। विकार शरीर मा नहीं, मन मा होई छे। तो शरीर धोवा थी शुँवर छे। श्रीकृष्ण ना मत अनुसार, मननी शुद्धी थाई छे, नाम जब थी। ध्यान थी, समकालीन कोई तत्वदर्षी महापुरुष्णी सिवा थी, इमना प्रत्ये समर्पन भाव थी। अध्याई चौथाना 34 मा श्लोक मा जेने माटे प्रोच्छान अपायो छे, ते तद विद्धी प्रणी पातेन, सिवा अने प्रश्णो करीने एक न्यान प्राप्त करवू, आग न्यान थी, तमाम पाप नाश पामे छे। अध्याई त्रीजाना 13 मा श्लोक मा कहूं के यगन थी शेश बचेल अन्यने खानार संत जन तमाम पापों थी मुक्त थाये छे, जे शरीर माटे कामना करे छे, ते पापी ओ पाप खाये छे, अहीं यगन चिंतन दी एक निश्चित क्रिया छे, इन थी मनमा पडेला चराचर जगतना संसकार भसमी भूत थाई जाये छे, शेश मात्र ब्रह्मज बचे छे, आथी शरीर ना जन्मनों जे कारण छे, ते पाप छे, अने जे अम्रुत तत्वनी प्राप्ती करावे छे, जे मल्या पचिक्यारेई शरीर धारन करवानू रहतू न थी, ते पून्य छे, पाप नष्ट थाये छे, ते संपूर्ण ब्रह्मने, संपूर्ण कर्वने, संपूर्ण अध्यात्मने तथा मने सारी रीते जाने छे, मने जानीने मारामा स्तित थाई छे, आथी जे जरा मरण अने दोशोथी उपर उठावी, स्षास्वतनु ग्nान अपावी, एमाज अध्याई दस्माना त्रीजाश लोक मा कहें छे कि जे मने जन्मम्रुत्यों थी मुक्त आदी अन्त थी मुक्त तथा तमाम लोक ना इश्वर ने साक्षातकार करीने जानीले छे ते पुरुष मर्त्य मनुष्यों मा घ्न्यान वान छे अने आवी जानकारी धरावनार तमाम पापो थी मुक्त थाई जाए छे आम साक्षातकार थता संपूर्ण पापो मा थी निव्रुत्ती बढ़े छे टूक मा वारम वार जन्म मरणनु कारण पाप छे परन्तु एनाथी बचावी ने शाष्वत परमात्मा तरफ वाले परम शांती पमाडे ते पुन्य कर्म छे सत्य बोलवूं पोतानी मैनत नुखावूं स्त्रियो मा मात्रु भाव राखो इमानदारी राखवी वगे रेपन पाप पुन्यना सहायक अंग छे परन्तु सर्वोत कृष्ट पुन्य तो छे परमात्मानी प्राप्ती जे के कर्म एक परमात्मानी श्रद्धा तोडे छे ते पाप छे संत सव एक छे भगवत गीताना अध्याय चोथानी शर्वात्मा भगवान कृष्ट ने कहुं के कल्पना प्रारंभ मा में आ अभिनाशी योग सुर्य ने कहो हातो परंदु श्रीकृष्ण ना पुर्वकालें इद्यास मा अथ्वा अन्य कोई पन शास्त्रों मा श्रीकृष्ण ना नामनों उल्लेख मलतो न थी वास्तव मा श्रीकृष्ण एक पूर्ण योगेश्वर छे ते एक अव्यक्त अने अविनाशी भावनी स्थीती छे परमात्मा मेडववा निक्रिया अर्थात योगनों सुत्रपात करायो तो वास्तों मा आविस्तिती वाला महापुरुषेच करयो पशी भलेने ते राम होय कि रुशी जर्त्रुष्ट केम न होय आज उपदेश इशुक्रिस्त, भामद, गुरु नानक वगेरे पन आपयो परन्तु आ कायू हतू श्रीकृष्णे आम बद्धा मापुरुषो समानत छे बद्धा एकच छे बद्धा एकच बिंदुने स्पर्ष करीने एकच स्वरूपने पामे छे आपद एकच छे अनेक पुरुषो आ मारगे चाल छे परन्तु मंजीरे पहुँची ने ते सव एकच पद ने पाम छे आवी अवस्ताय पहुँचेला संतनु शरीर एक मात्र मकान छे ते शुद्ध आत्मस्वरूप छे आविस्तितिये पहुचेला महापुरुषोय जे कहुँँ ते योगेश्वरेच कहुँँ संत क्याक ने क्याक तो जन्म लेज छे पुर्व मा के पश्चिम मा काला के धोड़ा परिवार मा पुर्व प्रचलीद कोई धर्माव लंबियोंनी वज्जे अबोध कवीला मा सामान्य जीवन जीवनार गरीब अथवा अमिरों मा जन्म लईने पन संत एमनी परंपरा वाला थता न थी एतो पुताना लक्ष परमात्माने पकडीने स्वरूप तरफ अग्रेसर थाई छे एना उपदेश मा जाती पाती वर्गभेद रंगभेद के अमिर करीबने दिवाल रहती न थी एनी द्रश्टिये नर मादानों भेद पन रहतो न थी महापुरुषोंना मरण बाद अनुयाई उपोतानों संप्रदाय बनावीने संकुचित थाई जाई छे कोई महापुरुष्णी पाचल चालनार यहुदी थाई जाई छे तो कोई ना अनुयाई, इसाई, मुसल्मान, सनातरी वगेर थाई जाई छे परन्तु आ दिवालों थी संतनों समागम कदी थतो न थी संत न तो सांप्रदाय चे न तेनी कोई जाती चे संत केवण संत चे एने कोई सामाजिक संगठन मा बांधवानी जरूर न थी आम दुनिया भरना संतो गमे ते कबिरामा जन्म्या होई के कोई पन धर्म संप्रदाय वाला एमनी पूजा अधिक करता होई परन्तु कोई पन संप्रदाय ना प्रभाव मा आवी ने आवा संतो ने टीका करवी जो ये नहीं केम के ते निरपेक्ष चे दुनिया ना कोई पन स्थान मा उत्पन संत नी निंदा करवी योग्य न थी कोई आउं करे चे तो ते पोता नी अंदर रहेला अंतर यामी परमात माने दूरबढ करी रहो चे ते परमात माती दूर थाई रहो चे स्वयम पोतानी हानी करी रहो चे संसार मा जन्म लेडार पैकी कोई तमारों साचो हिते चुहोई तो ते संत चे आम एमना प्रती सारदै रहवू दुनिया भरना लोको माटे मूर करतव यशे इना थी बंचीत थवू ते पोताने दगो देवा बराबर छे वेद गीतामा वेदनू वर्णन खुब आवे छे परंतु वेद मार्ग निर्देशक चिन्न मात्र छे एक माइलस्टोन मात्र छे मंजीले पहुँची गया पछी व्यक्ति ने एनो कोई उप्योग रहतो नथी अध्याई वीजामा शीकुष्णे कहुँ हे अरजुन वेद तरण गुणों पर प्रकाश नाकी शके रहे बराबर एज रिते ब्रह्म ग्न्यान मेलवेल महापुरुष अर्थात ब्राम्मनोंने पन वेदों थी एटलूच प्रयोजन रहे छे परन्तु बिजाओं माटे तो इनों उप्योग रहे छे अध्याई आठमाना 28 मां श्लोक मां कहिँ अर्जुन मने तत्वती सारी रीते जानी लिधा पशी योगी वेद यग्न तप दान वगेरे पुण्य फडोंने पार करीने सनातन पद मेलवेशे अर्थात ज्या सुदी वेद जीवित छे यग्न करवाना रहे छे त्या सुदी सनातन पदनी प्राप्ती थति नथी अध्याई पंदर्माना प्रारंब मा भगवाने दर्शावियो के उपर परमात्मा जेनू मूल छे अने नीचे कीट पतंग्या सुधिनी प्रक्रुती जेनी शाखा प्रशाखा छे एवो संसार पिपडानू एक अविनाशी ब्रुक्ष छे जे इने मूल सही जाने छे ते इमना तरफाज प्रेरे शे ओम श्रिकृस्ठान मायर्ष द्रशन मा ओमना जब नू विधान मले शे अध्याय सातमाङ आठमाजलोक मा ओम कार हूंशु अध्याय आठमाणा तेरमाजलोक मा ओमनो जब औने मारु चिंतन कर अध्याई नौमा मा जानवा योग्य पवित्र ओमकार हुँछुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुु आम श्रिकृष्ण ना कैवा प्रमाणे ओमनो जब नितांत आवश्यक्त छे। एनो विधी आवा अनुभवी महापुरुष पासे चिक्वों। महापुरुष बाय तथा आंतरिक, व्यावहारिक तथा आध्यात्मेक, लोकरीती अने यथार्थ वेदरीती बन्नेनी जानकारी राखेशे। आज कारण थी समस्त समाजना महापुरुषोय रहनी करणीनुँ विधान बतावियों अने एक मर्यादित व्यवस्था पन आपी। वसीष्ट, शुक्राचारिय, स्वयम योगेश्वशिक्रिष्ण, महात्मा बुद्ध, मुसा, इसा, महमद, रामदास, दयानन्द, गुरु गोविंसी वगेरे हजारों महापुरुषोय आम करियू छे। परंतु आब्यवस्था सामयिक होई छे। पिडित समाजने भावत वस्तु आपवी यथार्त नथी। भावतिक मुझ्वणों क्षणिक छे। शाश्वत नथी। आथि एनों उकेल पन ए समय पूर्तोज होई छे। एने चिरंतन व्यवस्थाना रूपमा ग्रहन करी शकाई नई। व्यवस्थाकार। समाजिक विक्रुतियोंने महापुरुष उकेले छे। आम नव करवामा आवे तो ग्णान वैराग्य जनीत परमनी साधना कौन साम्बडे। व्यक्ति जे वातावरणमा फसाई छे। एने त्यांती हटावी ने यथार्थ जानवानी स्थितिमा लाववा माटे अनेक प्रल जो भन अपाई छे। आती महापुरुष जे शब्दो वापरे छे, कोई व्यवस्था उभी करिया आपे छे, ते धर्मन थी, आना ती मात्र 100-200 वर्ष नी व्यवस्था मले छे। 400-600 वर्ष माटे उदाहारन रूग बनी जाई छे। अने क्रमर्ष हजार-बेहजार वर्ष मातो ते सामाजिक आविशकार नविन परिस्थितितियों नी साथो साथ निश्प्राण बनी जाई छे। गुरु गोविन सीनी सामाजिक व्यवस्था मा शस्त्र अनिवार यहातु, परन्तु आजे शस्त्र तरीके तलवार राख्वी उचीत थाशे। इसा गादी उपर मेस्ता हाता। गादी बावत में एमने करेली व्यवस्था नू आजे शूँप योग छे। एमने कहुँँ कि कोईनू गधेडू चोर्वू नहीं, आजे गधेडू कौन पाड़ाईशे। आज रीते श्रीकृष्ण है ए समयनों समाज व्यवस्थित करे। जेनों उल्लेक महाभारत भागवत वगेरे ग्रंथों मा शे। साथों साथे ग्रंथों मा एमने यथार्थनू पन अहीं तहीं चित्रण करे। परम कल्यान कारी साधना अने भावतिक व्यवस्थाना निर्देश ने भेगा करी देवामा आवे। तो समाज तत्व निर्णायक क्रमने बराबर समझी शक्षे नही। भावतिक व्यवस्थाऊने ते जिमनी तेन कदाच वधारीने ग्रहन करेचे। केमके ते भावतिक छे। महापुरुषे गहूं छे एम कहींने आ व्यवस्थाऊनी प्रशवम श्टापन कराईचे। आलोको महापुरुष्णी वास्तविक क्रियाने तोडी मरोडीने भ्रामक बनावी देछे। वेद, रामायन, महाभारत, बाईबल, कुरान वगेरे तमाम प्रती पुरुवग्रह युक्त धुन्दुली दाणा ओज शेशमा रही छे। मनुष्य मात्र माटे गीता मनुष्य मात्र माटे यथार्थ कलियाननु एक मात्र साधन छे। जेनु क्रमबध वर्णन शिक्रुष्ण कथित गीता छे। प्रस्तु टिका समझाए तो कोई तत्वदर्शी महापुरुष्ण सानित्यमा समझवानों प्रयत्न करवो। निवेदर्थ एम करवाजता आपने आपना लक्षती वन्चित रही जईये। आना श्रद्धा पुर्वक अध्ययन्थी मानों पोताना कल्याननु पूरे पुरू साधन प्राप्त करेशे। अन्य यत किंचित पणक्रहन करशे तो परमश्रेईने प्राप्त करी लेशे। करण के आईश्वर मार्गमा आरंभनों नाश कदी नथी थतो।